बच्चों, अब हम देखते हैं ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस। ग्लाइकोलिसिस में जैसा आपको मालूम है कि तीन बेसिक स्टेप्स होंगे। एक है फॉस्फोराइलेशन का, दूसरा है splitting of fructose one six phosphate और तीसरा है फॉर्मेशन ऑफ पायरुविक एसिड। जब फॉस्फोराइलेशन की बात हम करते हैं तो हमेशा याद रखिए कि फॉस्फोराइलेशन मतलब addition of phosphate, phosphate add हो रहा है उसको हम कहेंगे फॉस्फोराइलेशन। जैसे एडीपी में फॉस्फेट ऐड हुआ तो एटीपी बना, दिस इज कॉल्ड फॉस्फोराइलेशन। अब दूसरा है स्प्लिटिंग, मतलब टूटना, दो भागों में विभक्त हो जाना, और तीसरा है फॉर्मेशन ऑफ पायरुविक एसिड। तो आइए देखते हैं कि फॉस्फोराइलेशन बात शुरू होती है ग्लूकोज से। ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल फॉस्फोराइलेज होता है और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना रहा है। देखिए, सबसे पहले ग्लूकोज में फॉस्फेट ऐड हुआ, कहाँ से हुआ? एटीपी टूटा, एडीपी बना, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट टूट रहा है, एडिनोसिन डाइफॉस्फेट बन रहा है, और वो जो फॉस्फेट निकल रहा है वो ग्लूकोज के मॉलिक्यूल में ऐड हो रहा है, तो ग्लूकोज वन सिक्स फॉस्फेट बना। अब यहाँ पर ग्लूकोज वन सिक्स फॉस्फेट जो है, ग्लूकोज वन सिक्स नहीं, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बन रहा है, और फिर इसका जो क्रियात्मक समूह है वो बाएं से दाएं घूम गया, तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो अब तक था अब वो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट नहीं रह करके फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बन गया। क्या बन गया? फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट। जब ये फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट बना तो अब इसमें फिर से एक फॉस्फेट की डिमांड आ रही है। देखिए, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट अब फ्रक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट बना रहा है, मतलब अब दो फॉस्फेट के मॉलिक्यूल यहां पर हो रहे हैं। सबसे पहले ग्लूकोज में एक फॉस्फेट एडिशन हुआ, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बन गया, फॉस्फोराइलेशन हमने इसी को कहा है, एडिशन ऑफ फॉस्फेट को। फिर क्रियात्मक समूह उसका बाएं दाएं हुआ तो glucose six phosphate fructose six phosphate बन गया। अब उसमें एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल भी ऐड हुआ तो फ्रक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट हो गया। जब ये फ्रक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट बना अब इसकी सेकंड जो स्टेप है यहाँ पर उसकी शुरुआत होती है, क्योंकि फ्रक्टोज वन सिक्स फॉस्फेट जो है वो क्या है दिख रहा है आपको, छह कार्बन का मॉलिक्यूल है और स्प्लिट होगा, अब टूटेगा दो भागों में। देखिए तो ये तीन तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल बना लेगा। कैसे बनाएगा? तीन तीन कार्बन के दो मॉलिक्यूल बनाया और यहां पर देखिए ट्रायोज जो, अ, फॉस्फेट है वो बन रहा है। तो ट्रायोज फॉस्फेट का एक तरफ एल्डिहाइड मॉलिक्यूल बन रहा है और दूसरी तरफ आप देखिए एसीटोन मॉलिक्यूल बन रहा है। आई बात समझ में? तो एक तरफ एल्डिहाइड मॉलिक्यूल और दूसरी तरफ क्या बना, एसीटोन मॉलिक्यूल। अब जो ट्रायोज फॉस्फेट का एल्डिहाइड मॉलिक्यूल है वो फिर से आगे बढ़ेगा और ट्रायोज बाई फॉस्फेट बनाएगा। मतलब ट्रायोज तीन कार्बन है पर फॉस्फेट अब उसमें दो जुड़ गया। और फिर यहाँ पर जैसे ही ट्रायोज फॉस्फेट आगे बढ़ता है ये फिर से क्या करता है कि फॉस्फोलो, फॉस्फो ग्लिसरेज यहाँ पर एंजाइम आता है और ये है तो तीन कार्बन, अब ये दो पीपी बनाता है, फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट। ध्यान देंगे, पीईपी जैसे ही फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट बना, अब यहां पर डीफॉस्फोराइलेशन हो रहा है। अब तक हमने क्या देखा, फॉस्फेट का एडिशन हुआ, लेकिन अब फॉस्फेट का एलिमिनेशन होगा और डीफॉस्फोराइलेशन से जो फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट था अब वो पाइरुविक एसिड बन जाएगा। आगे बात समझ में? हम फिर से इसको दोहराएंगे, फिर से दोहराएंगे। इसमें हम दो चीज़ों को, दो स्टेप्स को पहले देखेंगे। सबसे पहला हमने देखा फॉस्फोराइलेशन और दूसरा हमने देखा स्प्लिटिंग और तीसरा जो प्रोसेस है फॉर्मेशन ऑफ पाइरुविक एसिड। तो पहला देखिए जो फॉस्फेट एडिशन है वो क्या हो रहा है। ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल है, ग्लूकोज मॉलिक्यूल हमने लिया, ग्लूकोज मॉलिक्यूल में फॉस्फेट ऐड हुआ तो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट बना और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट से फिर क्या बना, फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट। आप देख रहे हैं फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट क्रियात्मक समूह बाएं दाएं हो गई। अब फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट जो है उसमें फिर से एक फॉस्फेट ग्रुप एडिशन हुआ, तो फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट हो गया। इसी की स्प्लिटिंग होगी और ट्रायोज के एल्डिहाइड और एसीटोन ग्रुप आ जाएंगे। एसीटोन एक तरफ चला जाएगा और जो एसिटल्डिहाइड वाला जो ग्रुप है, जो एल्डिहाइड वाला ग्रुप है, वो ग्रुप आगे बढ़ेगा। तो ट्रायो, ट्रायोज जो फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड है वो आगे बढ़ेगा और ट्रायोज बिस बाईफॉस्फेट बनाएगा, मतलब एक फॉस्फेट उसमें एडिशन हुआ। अब फिर से जो ट्रायोज फॉस्फेट है उसका फॉस्फोग्लिसरेज एंजाइम के साथ में रिएक्शन होगा और फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बनेगा। जैसे ही फॉस्फोइनॉल पायरुवेट का जो फॉर्मेशन होता है ये एटीपी फॉर्म करता है, क्योंकि अब यहां पर डीफॉस्फोराइलेशन हो रहा है, मतलब एडीपी में अब एडिशन ऑफ फॉस्फेट हो रहा है। यही टू एटीपी इस पूरे ग्लाइकोलाइसिस का गेन है। तो ये टू एटीपी यहां पर बना एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, और फॉस्फोइनॉल पायरुवेट जो है वो पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हो गया। Is it clear? जब वो पायरुविक एसिड में कन्वर्ट हुआ तो यहां पर अब ग्लाइकोलिसिस की प्रोसेस का तीसरा स्टेप is over. अब ये पायरुविक एसिड कहां जाएगा, इसका फेट क्या है, इसके आगे क्या चलेगा? तो यहां देखिए कि जो पायरुविक एसिड है, है ना, वो पायरुविक एसिड अब फिर से किस में आएगा? डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम इसके ऊपर काम करेगा, पायरुविक एसिड के ऊपर में। और जब डीकार्बोक्सिलेज एंजाइम काम करेगा तो CO2 अलग होगा, मतलब अब क्या बना? एसिटल्डिहाइड बना। एसिड था, एसिड से एल्डिहाइड बना। अब ये जो एल्डिहाइड है ये NADH plus two H के साथ इथाइल अल्कोहल बनाएगा if oxygen is not there, और NAD बनेगा, मतलब जाइमेज कार्बोक्सिलेशन होगा। और जो, जो जाइमेज कॉम्प्लेक्स है वो जाइमेज कॉम्प्लेक्स यहाँ पर ग्लूकोज को कन्वर्ट करेगा इथाइल अल्कोहल में। तो अब ये फेट आ गया कि ऑक्सीजन है तब और ऑक्सीजन नहीं है तब। तो अगर ऑक्सीजन नहीं है तो आपने देखा कि C two H five O H बन गया। दूसरा जो एनारोबिक है उसका फेट देखिए कि वही पायरुविक एसिड जो है वो फिर से NADH plus H plus में आएगा और लैक्टिक एसिड डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम के प्रेजेंस में, लैक्टिक एसिड डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम यहाँ पर उपस्थित है और वो क्या बनाएगा, अब लैक्टिक एसिड बनाएगा, जिसका एम्पिरिकल फॉर्मूला क्या है, C three H six O three. तो ये जब लैक्टिक एसिड बना, यहाँ पर कोई सी ओ टू नहीं बन रहा है। लेकिन अब बात आती है कि एरोबिक, ये तो कंडीशंस हुई कि जब ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं है, तब क्या बना, या तो इथाइल अल्कोहल बन गया या फिर क्या बन गया, लैक्टिक एसिड बन गया। अब अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है तब पायरुविक एसिड के साथ क्या होगा? In aerobic condition, aerobic condition देखिए, जब ऑक्सीजन प्रेजेंट है तब पायरुविक एसिड जो है वो पायरुविक डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम के साथ रिएक्ट करता है, जिसमें बाईवैलेंट मैग्नीशियम भी प्रेजेंट है और एसिटिल कोएंजाइम बनाता है। अब एसिटिल कोएंजाइम यहाँ तो बन ही रहा है पायरुविक एसिड से, साथ ही साथ मतलब कोएंजाइम ए के साथ रिएक्ट किया और एसिटिल कोएंजाइम ए बनाया, पर ये एसिटिल कोएंजाइम ए देखिए बीटा ऑक्सीडेशन से भी बनेगा। अगर फैटी एसिड का बीटा ऑक्सीडेशन होगा तब भी एसिटिल कोएंजाइम ए बनेगा और ये जो एसिटिल कोएंजाइम ए है ये चला जाएगा कहां पर, कहां चला जाएगा ये टीसीए में, ठीक है। अब टीसीए के लिए मतलब ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल के लिए जितने भी एंजाइम चाहिए वो सब कहां पर मिलेंगे, वो सभी मिलेंगे आपको पता है कि माइटोकॉन्ड्रिया की मैट्रिक्स में। माइटोकॉन्ड्रिया का स्ट्रक्चर देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा है मैट्रिक्स और फिर दिख रहा है मेम्ब्रेन। तो मेम्ब्रेन में आपको दो दिख रहा है, एक इनर मेम्ब्रेन और एक आउटर मेम्ब्रेन। अब इनर मेम्ब्रेन में एक एंजाइम होगा जिसको हम बोलेंगे सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज। केवल एक अकेला सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज होगा ये इनर मेम्ब्रेन में, बाकी सब के सब जो टीसीए के एंजाइम हैं वो कहाँ मिलेंगे, मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में। आई बात समझ में? तो जो ग्लाइकोलिसिस था वो कहाँ हो रहा था?
ग्लाइकोलिसिस साइटोप्लाज्म में हो रहा था और पायरुविक एसिड उसका एंड प्रोडक्ट हुआ। साइटोप्लाज्म से वो माइटोकॉन्ड्रिया में आएगा। माइटोकॉन्ड्रिया में दो तरफ क्रियाएं चलेंगी, एक इनर मेम्ब्रेन में और एक मैट्रिक्स में। इनर मेम्ब्रेन में आप देखिए सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज मिलेगा और बाकी का पूरा टीसीए एंजाइम जो है वो कहाँ मिलेगा आपको? मैट्रिक्स ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया में। Is that clear? ये बात आपको समझ आई? पायरुविक एसिड हमने देखा, पायरुविक एसिड का फॉर्मेशन देखा। अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो पायरुविक एसिड इथाइल अल्कोहल बना लेगा, या इथाइल अल्कोहल बनाएगा तो उसके साथ CO2 बनेगा, और अगर इथाइल अल्कोहल नहीं बनता है तो क्या बनेगा? लैक्टिक एसिड बनेगा। अगर ऑक्सीजन प्रेजेंट है तो क्या होगा? एरोबिक ऑक्सीडेशन होगा। एरोबिक ऑक्सीडेशन में आप देखिए पायरुविक एसिड जो है को, कोएंजाइम ए के साथ रिएक्ट करेगा और एसिटिल कोएंजाइम ए बनाएगा। एसिटिल कोएंजाइम ए जो है वो बीटा ऑक्सीडेशन का भी प्रोडक्ट है, अ, फैटा, फैटी एसिड का, का बीटा ऑक्सीडेशन होगा, उसका भी प्रोडक्ट है वो। और साथ ही साथ अब वो कहाँ जा रहा है? माइटोकॉन्ड्रिया में हो रही है प्रक्रिया, तो माइटोकॉन्ड्रिया में मैट्रिक्स और इनर मेम्ब्रेन। इनर मेम्ब्रेन में कहाँ पर मिल रहा है ये? सक्सिनेट डिहाइड्रोजिनेस मिल रहा है, और मैट्रिक्स में क्या मिल रहा है? बाकी के सारे एंजाइम मिल रहे हैं। ठीक है, तो इसके बाद अब हम आगे देखेंगे टीसीए या ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल। तो अब तक हमने पूरा किया पायरुविक एसिड का फॉर्मेशन। पायरुविक एसिड के साथ में हमने आगे देखा कि किस तरह से एनारोबिक और एरोबिक कंडीशन होती है, और अब हम देखेंगे टीसीए साइकिल। बच्चों, अभी हम देख रहे थे सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेस माइटोकॉन्ड्रिया के इनर मेम्ब्रेन में होता है और मैट्रिक्स में बाकी के सारे एंजाइम्स होते हैं। अब हम बात करते हैं क्रेब्स साइकिल या सिट्रिक एसिड साइकिल। देखिए, जो साइट्रिक एसिड साइकिल है वो बहुत ध्यान से देखिएगा, बड़े आराम से समझिएगा, और इसको आप समझने के बाद ये पाइएगा कि ये एक्चुअली एक तरह की सेंट्रल मेटाबॉलिक पाथवे है। सेंट्रल मेटाबॉलिक पाथवे मतलब केंद्रीय मेटाबॉलिक अभिक्रिया है, ये उसका रास्ता है। कैसे? आपने देखा पायरुविक एसिड बन गया। पायरुविक एसिड जब बना तो उससे एसिटिल कोएंजाइम ए भी बना। और ये एसिटिल कोएंजाइम ए अब आगे के चक्र में प्रवेश करेगा। लेकिन जो पायरुविक एसिड और एसिटिल कोएंजाइम ए के बीच की प्रक्रिया है, वो आप देखेंगे कि वहाँ पर एक NADH plus H plus बन रहा है। और NADH plus H plus ये पहला मॉलिक्यूल बना। एसिटिल कोएंजाइम ए का पहला प्रोडक्ट सिट्रिक एसिड है, इसीलिए इस साइकिल को हम सिट्रिक एसिड साइकिल कहते हैं। सिट्रिक एसिड में देखिए छह कार्बन है और जब ये आगे जाएगा तो पाँच कार्बन का मॉलिक्यूल अल्फा कीटोग्लिसरिक एसिड बनाएगा। पाँच carbon molecule alpha ketoglyceric acid बनने में छह कार्बन से जब पाँच कार्बन बनता है तो फिर से एक NADH plus H plus बनेगा, मतलब रिडक्शन हो रहा है। अब पाँच से चार बनना है तो पाँच से चार कार्बन मॉलिक्यूल बनेगा सक्सीनिक एसिड, और जब सक्सीनिक एसिड बनेगा तो फिर से CO2 निकला और फिर से यहाँ पर एक NADH plus H plus बना, मतलब अब तक तीन NADH plus H plus बन चुके। आप अपनी नोटबुक में नोट करेंगे, पहला बना पायरुविक एसिड से एसिटिल कोएंजाइम ए तक आने में, एसिटिल कोएंजाइम ए से जब छः कार्बन का सिट्रिक एसिड बना तो छः से पाँच बनने में दूसरा मॉलिक्यूल बना, पाँच कार्बन से चार कार्बन का सक्सीनिक एसिड बनने में दूसरा NADH plus H plus बना, और अब ये चार कार्बन सक्सीनिक एसिड जो है ये मैलिक एसिड में कन्वर्ट हो रहा है, तो यहाँ पर FADH2 बनता है। जब मैलिक एसिड फिर से ऑक्सैलिक एसिड में कन्वर्ट होगा तो चौथा का चौथा मॉलिक्यूल NADH plus H plus बनेगा, मतलब चार NADH plus H plus बन चुके और एक FADH2 बना। साथ ही साथ इसमें GTP के थ्रू एक ATP भी बना। GTP माने ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट, इसके द्वारा भी एक ATP बना। ये कब बना? जब पांच से चार कार्बन मॉलिक्यूल बन रहा है, मतलब five alpha ketoglutaric acid convert हो रहा है किसमें? सक्सीनिक एसिड में।
तब वहाँ पर एक एटीपी भी बन रहा है। अब अगर हम देखें तो ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड या सिट्रिक एसिड साइकिल या क्रेब साइकिल में जो इसको हम सेंट्रल मेटाबॉलिक पाथवे कहते हैं, आप देखिए कि एक पायरुविक एसिड के मॉलिक्यूल से क्या बन रहा है। <clears throat> एक एटीपी, चार NADH2 और एक FADH2। और चूंकि इसमें दो पायरुविक एसिड बनते हैं तो जब दो पायरुविक एसिड की साइकिल चलेगी तो उस एटीपी की संख्या कितनी हो जाएगी? दो। NADH2 की संख्या कितनी हो जाएगी? आठ, क्योंकि चार थे एक में तो अब दो में आठ हो गए। एक में FADH2 दो था तो अब क्या हो जाएगा? चार। और अब जब हम इनका टोटल कैलकुलेशन करते हैं तो देखिए दो एटीपी, आठ NADH2 मतलब एक से तीन एटीपी बनेंगे तो आठ तिया चौबीस और दो FADH2 मतलब चार, ठीक है, तो वो चार बन गए। तो टोटल आपके कितने एटीपी हो गए? तीस एटीपी यहाँ बन गए। और ग्लाइकोलिसिस में आपके दो एटीपी का गेन हुआ, ठीक है। तो इस तरह से जब हम एटीपी करते हैं तो सिट्रिक एसिड साइकिल जो है वो सेंट्रल मेटाबॉलिक पाथवे बन के आती है और इसमें तीस एटीपी का फॉर्मेशन होता है। तो इसको एक बार हम पुनः दोहराएंगे कि pyruvic acid central metabolic pathway में प्रवेश किया और एसिटिल कोएंजाइम ए बनाया पहले NADH plus H plus के निर्माण के साथ, और छः कार्बन सिट्रिक एसिड बना, छः कार्बन से पाँच कार्बन अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड बना जिसमें NADH plus H plus बना, फिर पाँच से चार बना, फिर से NADH plus H plus बना और एक GTP भी बना। चार कार्बन सक्सिनिक एसिड कन्वर्ट हो गया मैलिक एसिड में, यहाँ पर FADH2 बना और ये चार कार्बन मैलिक एसिड जो है ये पुनः बदल गया एसिटिल कोएंजाइम ए में, ऑक्सैलिक एसिड में, और ऑक्सैलिक एसिड फिर से प्रवेश किया एसिटिल कोएंजाइम ए की साइकिल में। इसका मतलब यहाँ पर क्या बना, फिर से एक NADH plus H plus बना। तो जो पूरे कुल एटीपी की संख्या थी इस पूरे सिट्रिक एसिड साइकिल में वो कुल मिला के तीस एटीपी यहाँ पर हमको प्राप्त हुए।
तो इस तरह से जो सेंट्रल मेटाबॉलिक पाथवे था, चूँकि यहाँ पर कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म दोनों हुआ, आपने देखा एटीपी बना और ब्रेकडाउन भी हुआ, मॉलिक्यूल कार्बो जो कार्बोहाइड्रेट था वो भी ब्रेकडाउन हुआ, फैट भी ब्रेकडाउन हुआ और साथ ही साथ एटीपी सिंथेसिस हुआ। तो जब एटीपी बना और जो सबस्ट्रेट थे उनका ब्रेकडाउन हुआ, उनका टूटना हुआ, मतलब कैटाबॉलिज्म एनाबॉलिज्म दोनों एक साथ चला, इसलिए ये सेंट्रल मेटाबॉलिक पाथवे हुई और इसको हम एम्फीबोलिज्म कहते हैं। तो इसके आगे अब हम देखेंगे ईटीएस या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम। तो इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो एक पूरे ट्रांसपोर्ट सिस्टम में किस तरह से आगे बढ़ेगा वो बात आएगी ईटीएस या इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में। बच्चों, अभी हमने देखा ग्लाइकोलिसिस और टीसीए मतलब ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल, इन दोनों में आप देख रहे थे कि किस तरह से जो इलेक्ट्रॉन्स हैं और प्रोटॉन्स हैं, <coughs> मतलब in the form of oxygen and hydrogen, वो रिलीज हो रहे हैं, रिमूव हो रहे हैं, निकल रहे हैं, बाहर निकल रहे हैं। तो हालांकि उसमें रिडक्टेज एंजाइम भी काम कर रहा है, डिहाइड्रोजनेशन भी हो रहा है, फाइनली NADH2 भी बन रहा है, FADH2 भी बन रहा है, रिडक्शन हो रहा है, लेकिन एट the end कुछ प्रोटॉन्स का, कुछ हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन भी होना है। किसमें होना है? पानी में। मतलब अगर हाइड्रोजन का ऑक्सीकरण होगा <clears throat> तभी पानी बनेगा, क्योंकि जो आपने ब्रेकडाउन देखा तो वो CO2 और H2O बन रहा है, मतलब जो H2 है उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है। तो जब H2 का ऑक्सीडेशन होगा तो उसके लिए हमको क्या चाहिए? हमको इलेक्ट्रॉन कैरियर चाहिए, कैरियर चाहिए। और ये जो कैरियर्स हैं, अब चूंकि प्रोसेस सेलुलर RESPIRATION की जो सेंट्रल मेटाबॉलिक RESPIRATION है वो कहाँ चल रही है? माइटोकॉन्ड्रिया में चल रही है। तो <clears throat> ये जो प्रक्रिया है ये तीन भागों में आ जाएगी, मैट्रिक्स, इनर माइटोकॉन्ड्रिया और इंटरमेम्ब्रेन स्पेस।
अब जो एक बार प्रोटॉन आ गया, वो इम्परमिएबल होती है इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन किसके लिए? प्रोटॉन के लिए, तो वो मैट्रिक्स में वापस नहीं आ सकते। लेकिन <clears throat> ये क्या करेंगे कि पेरीमाइटोकॉन्ड्रियल स्पेस में ये अपना योगदान देंगे, दो प्रोटॉन चले जाएँगे और एफ नॉट और एफ वन के थ्रू जो F naught F one particle है उसके थ्रू ये एटीपेज एंजाइम को एक्टिवेट करेंगे और एटीपी बनाएँगे। मतलब अब एटीपी का फॉर्मेशन कब हुआ? एक एटीपी में दो प्रोटॉन लग गए, तो एक तो ये प्रक्रिया हो गई। और दूसरी जो जिसको हम इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम कह रहे हैं उसमें एक्चुअली हाइड्रोजन का ऑक्सीकरण मतलब ऑक्सीडेशन ऑफ हाइड्रोजन होना है, जिससे कि पानी का एक मॉलिक्यूल बनना है। तो ये कौन सी प्रोसेस है? इस ईटीएस में, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में क्या हो रहा है? तो बहुत ज़रूरी है कि इसमें पाँच कॉम्प्लेक्स सिस्टम काम कर रहे हैं। पाँच कॉम्प्लेक्स के सबसे पहले तो आप नाम नोट कर लो। <clears throat> पहला कॉम्प्लेक्स है NADH dehydrogenase, NADH dehydrogenase, ठीक है। दूसरा कॉम्प्लेक्स है FADH2 या सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेस, सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेस हुआ, पहला कॉम्प्लेक्स था NADH dehydrogenase. तीसरा है साइटोक्रोम BC1, ये तीसरा कॉम्प्लेक्स हुआ। और चौथा कॉम्प्लेक्स है साइटोक्रोम सी, थर्ड था BC1, अब चौथा है cytochrome C oxidase. Cytochrome C oxidase जो है ये साइटोक्रोम ए और साइटोक्रोम ए थ्री दोनों का कंबाइंड वे है, और साथ ही साथ इसमें दो कॉपर सेंटर भी हैं, ठीक है। अब पांचवा जो है वो है एटीपी सिंथेस, जिसकी बात हमने की कि दो प्रोटॉन एंटर करेंगे और एटीपी सिंथेस को एक्टिवेट करेंगे और एडीपी से एटीपी बनाएँगे। <clears throat> आई बात समझ में? ये पांचवा कॉम्प्लेक्स है। तो आइए अब हम देखते हैं कि इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में कौन सी घटनाएँ हो रही हैं। सबसे पहले मैट्रिक्स में एनएडीएच एक्टिवेट हुआ और वो फिर दो proton inner inter membrane space में रिलीज किया। वहाँ से जो FADH2 है वो FeS मतलब आयरन सल्फाइड का एक मॉडिफाइड फॉर्म है, और यूबिक्विनॉन जो यूबिक्विनॉन है उसकी बात हमने पहले ही की थी कि वो क्या है, इलेक्ट्रॉन कैरियर है <clears throat> साइटोक्रोम और यूबिक्विनॉन। तो यूबिक्विनॉन रिड्यूस हुआ, H2 बना और साइटोक्रोम बी फिर से आया और इलेक्ट्रॉन कैरी किया। अब इलेक्ट्रॉन कैरी करके आप देखेंगे कि ये फिर से किस में आ रहा है, क्योंकि साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज को हमने साइटोक्रोम ए और ए थ्री में डिवाइड किया है, तो वो फिर से किस में आ गया, फोर्थ कॉम्प्लेक्स ऑक्सीडेज। आप देखिए ए और ए थ्री में, और यही ऑक्सीडेज प्रोटॉन को एक्सेप्ट करके ऑक्सीडाइज करेगा, और प्रोटॉन को एक्सेप्ट करके जब ये ऑक्सीडाइज करेगा, मतलब किसको ऑक्सीडाइज कर रहा है, हाइड्रोजन को। तो आप देखिए हाफ ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल, फिर <clears throat> दो हाइड्रोजन और मिलके क्या बनाया, एक मॉलिक्यूल पानी का। तो बेसिकली जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम है उसमें हमको तीन बातों का ध्यान रखना है। एक तो कॉम्प्लेक्सेस, पांच कॉम्प्लेक्स हैं, फिर हाइड्रोजन का ऑक्सीडेशन हो रहा है और एटीपी बन रहा है। माइटोकॉन्ड्रियल की तीन स्थान हैं, मैट्रिक्स, इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन और इंटर मेम्ब्रेन स्पेस। पांच कॉम्प्लेक्स जो एंजाइमेटिक कैरियर्स हैं वो हैं complex one NADH dehydrogenase, complex two FADH2, complex three cytochrome BC one और complex four cytochrome oxidase. <clears throat> Complex five है एटीपी सिंथेस। तो बच्चों, जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम है वो वास्तव में हमको क्या बता रहा है कि RESPIRATION की जो प्रक्रिया है उसमें ब्रेकडाउन हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड और पानी बना। तो ये जो पानी बन रहा है ये कैसे बन रहा है? हाइड्रोजन के ऑक्सीडेशन से बन रहा है। Hydrogen is getting oxidized into water और आधा मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन दो एटम ऑफ हाइड्रोजन से कंबाइन करेगा और H2O बनाएगा। पांच कॉम्प्लेक्सेस, जिनमें पांचवा कॉम्प्लेक्स क्या है, एटीपी सिंथेस। और एटीपी सिंथेस क्या करेगा, दो हाइड्रोजन मतलब दो प्रोटॉन यूटिलाइज करेगा एक एटीपी को बनाने में। मतलब अगर मैंने सवाल पूछा कि <clears throat> 10 एटीपी फॉर्मेशन में कितने प्रोटॉन्स लगेंगे? तो सीधे सीधे क्या हो जाएगा, हम उसका गुणा दो से कर देंगे। तो 10 गुणा दो कितने प्रोटॉन लग गए? 20। 5 एटीपी में 10, 20 में 40, मतलब दो प्रोटॉन लग रहे हैं एक एटीपी में। ठीक है, कॉम्प्लेक्स वन एनएडीएच है, डिहाइड्रोजिनेस, कॉम्प्लेक्स टू एफएडीएच टू है, और जो थ्री और फोर है वो साइटोक्रोम बीसी वन मतलब और साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज। अब साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज आपने देखा कि साइटोक्रोम ए और साइटोक्रोम ए थ्री प्लस दो कॉपर सेंटर। इतनी बातें आपको अपने दिमाग में रखना है तो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा पानी की तरह। ठीक है, तो पांच कॉम्प्लेक्सेस, ऑक्सीडेशन ऑफ हाइड्रोजन और एटीपी का बनना, ये तीन मुख्य बातें हैं। और साथ ही साथ माइटोकॉन्ड्रिया के तीन स्पेस, एक मैट्रिक्स, इंटरमेम्ब्रेन स्पेस और इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन। इन बातों को याद रख के आप बहुत अच्छे से, बहुत ही बढ़िया से, बहुत बढ़िया तरीके से ईटीएस यानी कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की तैयारी कर सकते हैं, ना केवल बोर्ड परीक्षा के लिए बल्कि अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी।